हेलो एंड वेल्कम टू पैंडलम एडियू जागत है दोस्तों आपका पैंडलम एडियू में और आज हम लिकर आए हैं आपके लिए हमारी स्रीज स्से-CSSL प्रीवेश यह पेपर सॉलीशन से सेंड लास्ट एनलाइस जो की पेपर गवा था आपका 11 जलाई 2019 आफ्टर नॉन शिफ्ट में इसे पहले कि सारे के सारे शिफ्ट के सॉलीशन आ चुके हैं बस सिर्फ और सिर्फ एक शिफ्ट और इसके बाद बसती है जिसका अगर आपको हमारी सारी वीडियो पसंद आई लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारी चैनल परेंड़ दर वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ अगी उनको भी हल्प मिले फेपर प्रिपरेशन को बुस्ट करने में तो दोस्तों देखते हैं इस पेपर का पहला लोशन इस पेपर का पहला question का क्या रहा है if saw is coded as 8264 and cuddle is coded as 24623231522 then how will medulla be coded as तो यह है coding recording का alphabetical series के based question तो इसमें हम alphabetical series को एक और तरीके से नई तरीके से सीथते हैं कि उसको हम कैसे देख सकते हैं अगर आप alphabetical series को दो parts में divide कर दें यानि कि 26 alphabet होते हैं alphabetical series में English alphabetical series में तो अगर हम 1313 के pairs में उनको दो parts divides कर दें और उनको लिखने का order जो है जैसे मैं लिख रहा हूं उसकर से लिखेगा A B C D E F G H I J K L M N O T Q R S T U V W X Y Z अनि कि हमने 1 से लेके 13 तक जो है पहले एक series उनाई बन 14 से लेके हमने 26 तक एक और series नहीं तो इससे हो क्या रहा है काफी सारे questions SSC जो है इस particular logic से पूछने लगा है अब directly जो main जो हम normally usually बनाते हैं alphabetical series 4-4 के पेर में उससे भी कर सकते हो आपको करना क्या होता है अगर आपको opposite letters का एक concept होता है opposite letters यानि कि A यहाँ पर Z के opposite है B यहाँ पर Y के opposite है तो actually मैं होता क्या opposite letters का अगर आप उनके codes, code values यानि कि numerical values को add कर दो तो उनका sum 27 होगा हमेशा यानि कि अगर मैं A और Z को ले ले हूँ तो A की numerical value होगी 1 Z की numerical value होगी 26 अगर 1 प्लस 26 होता है आपका 27 आप कोई भी term ले सकते हैं G और T ले सकते हैं G का जो numerical value होता है वो होता है आपका 7 T का जो numerical value होता है वो आपका 20 होता है अगर आप 20 ब्लस 7 करेंगे तो 27 होगा तो आप बोल सकते हो यह opposite letters है opposite alphabets है है sorry तो अब देखते हैं हमारे जो code है वो किस तरह से दिया गया हमें बोला गया है 100 S-A-W-S-A-W का code दिया गया हमें 8264 अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो जो मैंने समझाया उसका application इस question में actually है तो S का जो code होता है वो आपको अगर अगर आप चेक करो तो S का code जो हो जाता है वो हो जाता है आपका यहां पर आप चेक कर सकते हैं इनको नंगीं जाता है 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 31, 22, 23, 34, 25, 26 तो जो S का code है वो normal code है वो है 19 and A का जो code है normal वो 1 है W का code होता है आपका 23 अगर आप ध्यान से देखें तो S के जो opposite letter है S के opposite letter जो है वो है H और H का code है हमारे पास S के opposite letter जो है मतलब कि 100 में अगर हम देखें तो S के opposite letter है H similar way में A के जो opposite letter है वो है आपका Z and W के opposite letter है यहां पर देखोगे आप W के opposite letter है D और उनकी जो numerical value code है अगर आप उसको देख पा रहे हैं तो आपको समझ में आगया होगा कि logic हमारा निकल चुगा है D का जो numerical value code होता है 4 होता है Z की numerical value code जो होता है 26 होता है and H का जो numerical value code होता है 8 होता है similar way में हम चेक करें तो medulla का code भी लिख सकता है M, E, D, U, L, L, A अगर हम medulla का opposite writers का combination से medulla तो देखें तो हमें word मिलेगा M का opposite होगा N E का opposite होगा आपका यहाँ पर V D का opposite होता है W U का opposite होगा आपका U and U का opposite होगा F L का opposite जो है वो है आपका O तो यहाँ पर O and then O and A का opposite होगा Z है अगर हम देखें के numerical value course अगर हम A से लेके Z तक सबको numbers देदें 1 से लेके 26 तक तो N का code होगा आपका 14 V का code होगा आपका 22 W का code होगा जाता है आपका 23 F का code होगा आपका 6 O का code 15 then again 15 and Z का code होगा आपका 26 तो 14, 22, 23 then 61, 5, 15, 26 तो हमारा code जाता है 14, 22, 23, 6, 15, 15, 26 तो यह दिखा रहा है आपका option number B यानि की option B में code दिया गया है 14, 22, 23, 26 15, 15, 26 तो option B होगा इसका correct answer नहीं नहीं निहां नहीं नहीं होगा question number 2 यह दिया गया odd one out का question इसमें बोला गया है में कीवी, eagle, vulture and ghoul में कौन odd one out है वो flight यानि कि flight करती है, वलाइ, fly करती है वो, तो flight birds है वो, and kiwi एक bird है, जो कि flightless bird है, यानि वो flight नहीं कर पाती, तो option A जो हो जोगा, odd one out हो जाएगा, among the given options, नमूरी दाइस question, question number 3, question number 3, आपका mathematical operations पर based question, जिसमें अगर हम LHS side लिखें, तो LHS side हो जाएगी, आपकी A plus 15, 15 , 15 और सिर्फ 25 और सब्सक्राइब हैं को पुर्टुरा सब्सक्राइब और निवाइड मृइड होगा। हम पहले को सॉल करेंगे 20 divided by 10 जो होगा आपका 2 होगा एंड 2 को फिर दन हम multiplication करेंगे तो 2 into 8 होजाएगा आपका 16 16 यहां पर 15 दन 5 अगर हम इन दोन को add करें 15 plus 5 होता है 20 20 minus 16 4 होता है ना कि 47 तो option A है यहापे हम बोल सकता है eliminate होजाएगा अब हम चैक करें option number B को option number B में करना हम जाएक रहें तो हमें 8 और 15 को replace करना है यानिकि हम 8 से 15 को replace करें तो 15 आ जाएगा पहले 8 20 10 and then 5 अब यहां पर plus और minus को replace कर रहे हैं minus plus then यहां पर था multiply यह था divide तो 10 को 5 से divide करने पर हमें मिलेगा 2 and 2 को 27 करने पर हमें मिलेगा 40 40 तो 40 यहां पर minus का 8 है यह 15 है अगर हम 40 में 15 add कर दें तो हमें मिलता है यहां पर 55 and 55 minus 8 जो होता है वो होगा आपका 55 minus 8 will be 47 यानि कि यह आपकी RHSI में जाती है option B को कर हम solve करें तो option B will be the right answer for this question number 4 question number 4 question number 4 में बोला गया है तो में राटिना इस रेटेटेट तो आई in the same way as hydrogen इस रेटेटेट तू राटिना इस पार्ट अफ आइ समिलर मैंनर में hydrogen जो है वो पार्ट होता है आपका वाटर का वाटर को हम लिखते है एस तू है यानि कि वो hydrogen and oxygen से मिलके बनता है तो hydrogen is a part of water तो option नहीं हो जाएगा इसका correct answer नहीं होई एक्सेशन कुछ नमबर 5 कुछ नमबर 5 की बात करें तो हमें बोला गया है अगर हम इसमें आप देखें तो आपको लॉजिक समझ में आ रहा होगा हो क्या रहा है आपर अगर आप 16 में 4 प्लस 3 यानि 7 एड़ कर दें तो आपको मिल जा रहा है 23 और सिम्ले वे में अगर आप 23 में 9 एड़ कर दें तो आपको मिल जा रहा है 32 तो देखें और सिम्लोजिक के साब से कौन सा उप्षिन फॉलोगर रहा है फाइंड आप पर दोस्तों 10 में अगर मैं 7 एड़ करूं तो मेरे को 17 मिलेगा ना कि 23 तो आप्शन नहीं हो जाता है हम और आप देखें तो आस्टड़ बिए फिर जो आ है नंकी क्लास हritoी है ःव के छह क्लास में बात करें काओ की और elephant की, दोनों के दोनों ही mammal class में है, दोनों के दोनों ही mammals है अगर हम बात करें swan और lion की, तो swan एक bird है और वो aves होती है यहाँ पर aves का relation जो है आपका lion जो है, एक mammal है, mammal से दिया गया है then whale and kite की बात करें, हम तो whale एक mammal है and kite जो है, again एक bird है तो Mammal का Relation यहां पर Aves से दिया गया है Then Hen और God की बात करो तो Hen जो है एक Aves है And then God जो है आपका Mammal है तो ऊपर हमें Relation दिया गया था Aves का Relation Aves से And Option A में Similar Logik है आपसे Mammal का Relation हमें Mammal से दिया गया है तो Option A जो होगा वो Correct answer होगा इस Question का Question No.7 है Number से भी से इसमें Number से बहुत Easy Question है अगर आप देख रहे होंगे तो आपको दिख भी क्या होगा लाजिक बहुत ही Common Logik जो ऐसे सी हमेशा पूछती रही है अपने Papers में तो हम देखें Missing Time तक पहुंचने के लिए logic क्या follow गरना है 2, 3, 5, 7 और 11 Prime Number के 3 चल रही है Plus 2, Plus 3, Plus 5, Plus 7, Plus 11 तो 11 के बाद जो Prime Number आता हो है 13 तो 35 प्लस 13 अगर हम करेंगे तो हमें जाएगा हमारा Missing Time याने की 40 A 48 तो 48 बीड़ी राइट अंसर फो दिस Question Question No.7 तो नामोरियन आपको क्योंचन क्योंचन नमर ए Question No.8 है Select the option given figure X is embedded X जो figure है हमारी वो कहां पर embedded है वो हमें चेक करना है अगर हम Option No.C में चेक करें तो अगर आप देखेगा तो figure हमारी कुछ यहां से Start हो दिये और यह कुछ जारी है इस type से follow बढ़ते हैं इस बात को देन यहां से इधर जाने दर से इधर अगर आप देख पा रहे होंगे तो figure X जो है वो completely embed होगी हो Option C में तो Option C होगे इसका correct answer नमर इस एक Question Question में बनाई Question में बनाई में हो लेगा हमें Select the diagram that best Let's do the relationship between the following classes Ants, Butterfly and insects अगर आप देखें तो Ants और Butterflies दोनों के दोनों ही जो है इस वेंडाग्राम से denote कर सकता है Butterfly को इस वेंडाग्राम से denote कर सकता है तो Option C जो होगा Correct logic होगा और हम इन तीनों वर्स को Best possible way में Option C से denote कर सकता है Normalization Question Question में 10 Question में 10 है Coding, Recording का In a code language knife is written as MPG, how will sort be written as in that language तो इसके पहले हम इसको attempt करें हम पहले बनाज़ते हैं Alphabetical series Then हम चेक करते है क्या बुला गया हमें हमें बुला गया है Knife जो है वो है आपका MPGHG से code किया गया है अगर आप ध्यान से देखें तो K का code अगर आप यहाँ पे Alphabetical series का recording देखें तो K का code होता है 11, N का code होगा आपका 14 I का code 9 होगा F का code जो होगा वो 6 होगा and E का code 5 होगा Similar way में M का code 13 होता है P का 16 G का आपका 7 होता है H का 8 होता है G का गें 7 होता है तो अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो हो क्या रहा है 11 प्लस 2 करने पे आपको 13 में जा रहा है 14 प्लस 2 गढ़ने पे आपको 16 मिल रहा है बस middle term जो है वहाँ पर क्या हो रहा है वहाँ पे आपको माइनस करने पे जो है answer मिल रहा है 9 माइनस 2 यानिकी 7 मिल रहा है Similar way में अगर option मनलब 4 अलफाबेट की दरफ बढ़ें तो प्लस 2 गढ़ने पे हमें 8 मिल जा रहा है and then 5 प्लस 2 मिल रहा है तो लॉजिक जो चल रहा है वो चल रहा है प्लस 2 प्लस 2 माइनस 2 प्लस 2 and then प्लस 2 तो सेम लॉजिक के साबसे हम SWORD को को कोड करें तो S का कोड होगा S will be coded as 19 W will be coded as 23 O will be coded as 15 R will be coded as 18 and B का कोड होगा आपका 4 तो अगर हम कोड चल रहा था मारा प्लस 2 प्लस 2 मैनस 2 प्लस 2 प्लस 2 तो 19 में प्लस 2 गढ़ने में 21 मिलेगा 23 में प्लस 2 गढ़ने में 25 मिलेगा 15 में माइनस 2 तो प्लस 2 गढ़ने में 20 code का आपकर T का and 6 तो code होगा वो आपका होगा F का U Y M T F U Y M T F यानी option A जो होगा इसका correct answer होगा now move the next question question number 11 question number 11 में गुले गए हमें select the option that is related to the third letter pair in the same way as the second letter pair is related to the first letter pair CH is related to F P in the same way GK will be related to which one तो इसके लिए हम alphabetical series बना दें सबस्के बेले and then इसको approach करता है CH CH मतलब करी CH code होता है 3 H K प्लस त्री करने पर आपको 10 मिलेगा 11 में प्लस त्री करने पर प्लस सॉरी प्लस 8 करने पर आपको 19 तो 10 जो कोड है वो है आपका J का and 19 इस ना कोड फोर S तो JS is the code for फोर जी के कैसे लेटेट जो होगा वो JS होगा एने ऑप्शन एस दराइट अगर आप इन फिगर्स को दिहान से देखें तो आप लॉजिक समझ में आ रहा होगा इस फिगर्स को हमें आ लेगे इसको B इसको C इसको D and then इसको E मान लेता है तो यहाँ पर A से B को अप्टेन करने के लिए हो क्या रहा है अगर आप दिहान से देखें तो यह है एक हैक्जगन यह हैक्जगन को अगर हम जाने की फिगर A को पूरी फिगर A को अगर हम एन्टी क्लॉक वाइज डारेक्शन में 90 डिगरी रोटेट करते हैं तो हमें फिगर B जो है उसमें कुछ इस टाइप से हमें कुछ पीयर उसमें अगर हम एक और नईफिगर को इंटर्टी करदे हैं तो हममारी फिगर B तो हमनी चाकरा है हमें आप एन्टी क्लॉक वाइज डेक्पर करने के बाद एक नई figure को इंट्रड्यूस करा figure B के अंदर अब देखते हैं figure C से figure D किस तरह से obtain हो इंगा figure B से a figure C किस तरह से obtain हो और figure B से figure C को obtained करने के लिए, हमने कड़ा कुछ नहीं है, बस हमने जो outer figure है, इस figure को हमने हटा दिया है यानिकि eliminate कर दिया है और बजती हमारे का figure C में सिर्फ और सिर्फ ट्राइंगल वाली figure then C से D में जो हमने A से B में करा था similar वही करेंगे हम C से D को obtain करने के लिए कर क्या रहे हैं हम इसको हम C figure को हम anti clock 90 direction में 90 degree move कर rotate करेंगे तो हमें में लगी कुछ figure इस टाइप से और कोई एक नई figure हम उसे में इंट्रड्यूट कर देंगे जाना कि D से E तक जाने के लिए हम सिर्फ और सिर्फ करेंगे जो हमारा ट्रेंगल है उसको हम eliminate कर देंगे यानि कि हम उसको omit कर देंगे मिटा देंगे और जो हमारे पास figure बच्चे होगी हम उसको directly denote कर देंगे जन figure E से जो figure F होगी मतला कि missing figure जो हमें जो दी गई है वो कैसे आएगी वह ऐसा आएगी कि figure E को आपको again anti clock wise direction में rotate करना है तो आपको कुछ figure मिलगी इस तरह से और एक नई figure आपको जो figure in figures में से पांचो figures में से यूज ना होगी हो वो figure को आपको introduce करना है तो अगर हम check करें तो option B और option A similar figures के अंदर बैठ रहे हैं तो option C और D तो directly eliminate हो जाते हैं अगर हम देखने वी मिलेगा इकड़ाइब था E करो था 5 आइक दिया नहीं यहां पर हो किया रहा है आपको देखना पड़ेगा फस्त तरम अगर हम चेक करें तो उसमें जो फस्ट लेटर दिया गया है यहां पर भी देख लेगे हैं के और MQ में क्या हो रहा है 11 में थरीं मिल जा रहा है 15 में प्लस टू गाप चल रहा है तो हम जो हमारी कर सकते हैं 9 प्लस 2 जो होगा आपका 11 होगा और similarly 13 प्लस 2 होगा आपका 15 तो 9 और 13 जो है वो शो करते हैं आपके alphabets 9 शो करता है I coin 13 शो करता है आपका M को तो IM will be the code for the missing term यान यह option C will be the correct answer for this question नमोजी का expression question about 14 कुछ आप 14 की बात करें तो हमें दिया गया है तो दोस्तों गर आपको ध्यान से देख कें तो आपको पता लगेगा 13 23 और 17 जो है प्राइम नंबर होते हैं आपको मिलता है आपका 74 और 74 को टूसर इवाट करने में को थर्टर मिल जारी है यानिकि 37 similar logic को हम apply करते है options में अगर मैं 12 में 14 को add करूँ तो मेरे को मिलेगा आपका 26 26 by 2 जो है 13 होता है ना कि 8th option नहीं हो जाता डारेक्ली element 16 में 74 को add करने पे मेरे को मिलेगा 80 and 80 by 2 40 होता है ना कि 70 है तो option B भी जाता डारेक्ली element तो option C की अगर हम बात करें तो 26 plus 64 जो होगा वो होगा 90 and 90 by 2 होता है 45 ना कि 120 तो option C भी जाता डारेक्ली element अगर हम option D की बात करें तो 6 plus 4 होगा आपका 6 plus 4 विल भी 10 and 10 को अगर हम 2 से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 5 जैने option D will be the correct answer according to the similar logic question number 16 question number 16 क्या गया रहा और इन the following words in the sequence as they appear in the English dictionary order English dictionary के according हमें इन को arrange करना है इन सारे words को English dictionary जो होती है English alphabetical स्रीश की according चलती है यानि कि जो alphabet पहले आएगा English alphabetical स्रीश में उसी के साब से वह ही alphabet स्टार्टिंग वर्ड जो होगा वो English dictionary में पहले आएगा तो हम देखते हैं starting letters क्या है इन words में सब में MA तो common है तो हम सब्सक्राइब जो starting के जो words हैं दो starting के जो alphabet से उनको हम हटा देते हैं अब हम चेक करते हैं इसके आगे इसके आगे अगे अगर हम चेक करें तो जो third alphabet है हर एक word में one two three four five six six words है उनका third alphabet जो है third alphabet की बात करें तो वो है आपका first में s है second में आपका r है then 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 r है तो p q r s s आता है बाद में alphabetical series according तो first number पे जो word है वो होगा English alphabetical series यानि कि dimissionary के according सबसे last में place यानि कि option a यहां से और option c यहां से डालेक लिए होता है one जो है last सिर्फ option b और d में तो option b और d जो होगे उनकी possibility बनती है कि वो correct होगे अब हम चेक करते है fourth alphabet की और सारे alphabet जो है third alphabet और सारे words के same है fourth alphabet को अगर हम चेक करें तो second का जो fourth alphabet है वो है आपका b then k है then आपका k है again then b है and then g है तो सबसे पहले जो होता है वो आता है b b ही आता है alphabetical series के according सबसे पहले तो इसमें English dictionary सबसे पहले हो आएगा तो इनकी one जो होगा वो लास्ट में होगा and five जो होगा वो स्टार्टिंग वर्ड होगा अब बी के बाद आता है वेवी सीवी एफ जी जी आता है उसके बाद तो जी वाला वर्ड यानकी six जो होगा उसके बाद होगा यानकी five six and then last word one अगर हम option B और दी में चेक करें तो five then six आ रहा है और वन जो है सिर्फ option B मैंना तो option B विल विला करेक्ट आंसर वो डिसकोशन ना मोहीं दक्सक्वेशन कुशन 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 वर 17 जो है कलेंडर बेस कुशन है इसमें पूछा गया है वाट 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 व वाला हूं जो मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताई थी अब इस ट्रिक का अगर आपको पूरी डिटेल में इस ट्रिक को समझना है तो इसका लिंक जो है डिसक्रिप्शन में है आप इसको बहुत अर्चे से समझ सकते हो बहुत अच्छे से और तसलीश से समझाई यह ट्रिक, तो इस ट्रिक में करना क्या है और इस ट्रिक के help से आप कोई भी डेट दीव यूज का जो ड्य है, वो ठाट जुटकियों में निकाल सकते हैं, बस आपको ट्रिक को प्रेक्टिस करना होगा, ट्रिक क्या है इसमें आपको 5 वरियेबल देखने है वी 1, वी 2, वी 3, तो अगर आप देखें तो वीवन जो होगा वो डे का वरियेबल होगा वीटू होगा आपका मन्त का वरियेबल वीटू होगा आपका ये का वरियेबल वीफोर आपका सेंचुली का वरियेबल होगा और वीफाई जो होगा वो होगा लीपियर स्लेश नॉलीपियर का वरियेब अब बात करें हम V1 की जो दे का variable उसकी value क्या होगा जो date है वो ही directly उसकी value होगा 26 is the value for V1 ठीक है then बात करते हैं January की month का variable जो है January से find out होगा अब month का variable ये लिए आपको मैं code बता रहा हूं उसको याद कर लिए 033, 035, 614 and 625 January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December सबके code सुनके नीचे लिखे गए हैं तो January का code नियाद से लिखके आपको बता सकते हो आपकी 0 code होगा तो वीडियो की value होगी 0 then year की बात करें हम year की बात करें 2012 दिखा गया है तो उसमें last to 2 words दी गए हैं आपको उनको लिखना है और उसको 4 से डिवाइड करके उसका कोशन निकाल देना है कोशन जान से सुनेगा कोशन निकालना है यादि 4 12 को कि इतनी बाद डिवाइड करेगा 3 ताइम्स तो 4 3 जा 12 और उसके बाद जो कोशन आए उसको आपको वापस से उसी नंबर में add करके 7 से डिवाइड कर देना है 7 से डिवाइड करेंगे and then उसका जो remainder आएगा उसको आपको लिख लेना है वही आपका variable 3 की रिवाइड होगी यानिक 7 को 15 को अगर आप 7 से डिवाइड करता और उसके बाद उनके remainder को चेक करें तो इसके लिए एक code और बता रहा हूं मैं आपको 6420 बस यह ही याद रखना है आपको 6420 6 420 चार्षो बीस चार्षो बीस याद रहेगा 6 और पर लिए तो अगर आपका remainder इस से remainder 0 आ रहा है तो आपका code होगा 6 1 remainder आने पर 4 code होगा 2 remainder आने 0 1 2 3 अगर आपके सी भी डिजिट को 4 से डिवाइड दर रहे हैं तो सिर्फ आपके पास remainder बचते हैं 0 1 2 3 तो code भी आपको 6420 मैंसे कोई ने कोई चूट करना पड़ेगा तो यहाँ पर 0 remainder बच रहे है तो code होगा हमारा 6 अब बात करता है leap year slash non leap year में code की leap year non leap year code जो होता है उसम zero qa1 0 हर case में सर्फ और सरप 0 ही लेनी आपको 1 सिर्फ ऑर सरफ special case है 1 तब होगी जब यहाँ जैनलिया गया घया आपको यह विख कुए का leap year का leap year तो यहां पर V5 की value हो जाएगी आपकी 1 अब आपको करना क्या आपको number of odd days निकालने के लिए आपको करना क्या होगा number of odd days निकल जाएगे आपके V1 plus V2 plus V3 plus V4 minus V5 कर दीजे यानि कि V1 plus V2 26 plus 0 plus 1 plus 6 minus 1 और divide कर दीजे इसको 7 से हो जो remainder आए ना आपका वही जो होगा आपका number of odd days होगा यानि कि 26 में 0 आपको 26, 26 plus 1, 27, 27 plus 6 जो होगा वो होगा आपका 33 and 33 में से 1 minus 22 में मिलेगा 32 32 को अगर मैं 7 से divide करूँ तो मेरे को remainder मिलगा है आपका 4 अब 4 remainder जो है यानि कि 4 odd days आपके पास जीरो odd day किसको represent करता है इतना तो आपको पता होगा जीरो odd day represent करता संदे को one odd day represent करेगा आपका मंड देगो two odd day teach देगो three odd day match देगो four odd day आपका represent करेगा थर्जडे को तो थर्जडे answer होगा इसका any option सी is the correct answer for this question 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 number 18 अगर आपको लगा हो नहीं अभी ट्रिक आपसे discuss करिए वो थोड़ा सा लेंद दी है तो आपको ऐसा लग रहा होगा क्योंकि आपने इसकी practice नहीं करी है आप एक बार इसकी practice में आ जाओगे तो questions चुटकियों में हो जाएंगे my friends 10 से 15 seconds आपको लेंगे आपको जरूर पढ़ना है ऐसे सिसर्फ एक word से आपका question जो है गलत हो सकता है और एक word यानिकि एक question और एक question यानिकि आपके जो है numbers negative में हो सकते हैं एक question आपको negative number देखे जान सकता है और उसकी वरे से आपका जो rank होगा ना वह 1000 के उपर नीचे variable हो सकता हो जाएगा तो आपने जाओगा कि सिर्फ एक carelessness की वज़े से आपका selection रुख जाए उसको बड़े ध्यान से लेकिए left में अगर आपने mirror को place किया तो जो mirror की speciality होती है कि वो जो भी आपकी similar figures होंगी उनको बिल्कुल एड़ेटेज शो करता है और जो जितनी दूरी पे वो है mirror के right side में उतनी दूरी पे वो left side में भी show होंगी यहां पर एक circle show होगा देन जो है अगर हम बात करें इसमें यह तो ट्राइंगर है वो कुछ इस टाइप से दिखेगा तो यह वाली तो फीगर है वो show हो रही है आपकी option number a में तो option a विल बिला correct answer for this question number in association question question 19 उसक्राइब 19 में का गया है मैं select the number and with the two numbers are related same way as are the two numbers of the falling pair related 7 दिया गया है 7 plus 6 जो होता है वो होगा आपका 13 similar logic को देखते विए अगर हम ज्यान से चेक करें तो जो है यहां पर होगा आपका 15 plus 2 होता है 19 जान अगर आप 17 में 6 add गर दोगे तो 25 नहीं होगा तो option B भी हर जाता है option A भी हर जाता है अगर आप 23 में 6 add करोगे तो आपको 29 में लेगा 17 में 6 add करने पर 20 में लेगा आप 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 आपको द्यांस दिखर हो इसमें आपको द्यांस दिखर हो इसमें तो सावन के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक और प्राइम नंबर आता है जो की 11 होता है सावन 11 13 तो अगर यह सावन 11 13 लिखते हैं तो हम यह कॉंजियोटिव प्राइम नंबर के पेर हो जाएंगे सिम्लर वे मगर हम 15 और 19 को चेक करें तो 15 तो एक प्राइम नंबर होता ही नहीं है तो ऑप्शन भी डारेक्टी अलिमेंट हो जाता है वे प्राइम नंबर है जो अगला प्राइम नंबर होता है वह उता है तो सिम्लर लॉजिक के आपके आप सी विल बीगा करेक्ट आंस वर इस कुशन ना मोई ना इस कुशन कि नम्र 20 कुशन अपर टोटी जो है उसमें दिया गया है मैं स्लेक्ट ऑप्शन गई बाइन उस अब लिए प्लेश करना है उस मिर उसमेर के अंदर आपकी जो इमेज दिखेगी मिर इमेज वही आपका अन्फोल्डिं के बाद दिखरा होगा इस दारेक्शन में तो यहां पर हमने ए तो फाइनल इमेज जो दिखरी है वो दिखरी है हमारी सिंगलर वे में ऑप्शन ए में तो ऑप्शन ए इसको सॉचेंगे तो बहुत ईजिली सॉल्व हो जाएगा यह बताता हूं आपको इसको सॉल्व करना किया से अगर आप इस फिगर को देखें तो इस फिगर को अगर मैं है पर लरूं तो होगा क्या से यह फिगर कुछ इस स्ट्या इप्शन खूल रहा हूँ कि फिगर हो धरूरा और कुछ द्योद्गों है हमारे पास लेयर से यह यहाले लेयर को मैए 1 मालनूँ, इसको 2 मालनूँ, इसको 3 मालनूँ, इसको 4 मालनूँ इसको 5 मालनूँ तो यह 1 है, यह layer वे 2 है, यह layer वे 3, 3 पर बनावाए, इक कुछ इस टाइब से, 3, इन यह 4 है, और यह 5 है अब इन लेयर के ऊपर बन के ऊपर जो है कुछ साइन इस टाइप से है देन सेकेंड के ऊपर एक साइन है आपका इस टाइप से देन जो थर्ड लेयर है उस पर साइन कुछ इस टाइप से है देने फॉर्थ लेयर को अगर मैं चेक करूं तो एक क्रॉस का साइन यहां पर भी है अगर मैं इन सारे के सारे जो यह आपको पार्ट दिख रहे हैं अगर इन चारे स्मॉल स्क्वाइर्ट को मैं ज्वाइन करने तो मेरे पास complete एक सर्फेस मिल जाएगा अगर मैं चारो स्कॉर्स को चारो फिगर्स को जो है कम्माइन करतें तो एक स्कॉर मिन जाएगा अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो यह वाली जो फिगर है वो फोल्लों के इस साइड जाएगी यह वाली फिगर जाएगी वाली फिगर आपकी जाएगी इस साइड और दूर्ट वहाएगा मगा यानि कि पूरा पूरा एक फेस बना दीजिए हो अगर मैं इसको ऊपर की साइड का फेस मानूं तो दिखाएगा कुछ इस टाइप से और इसके अंदर कुछ इस टाइब से हैं यह फिगर है हमारी कुछ इस टाइब से तो इसकी हम folding इस साइड गर रहे हैं इस direction में गर रहे हैं तो आपको क्या गरना है इस line के बाद एक mirror को place करना है जो mirror में image दिखरी होगी folding के बाद वो कुछ इस टाइब से लिखेगा तो यह वाली में दिखेगे आपको कुछ इस तरह से बात करें हम इस वाली मेंज की तो यह मेंज है कुछ इस टाइब से इस तरह से अगर हम इस image का mirror image check करेंगे तो वो लिखेगा आपको कुछ इस टाइप से लिखेगा आपको किस तरह से तो यह हो जाता है आपका mirror इमेज दिखरी होगी वो sorry mirror में इमेज दिखरी होगी आपकी कुछ इस टाइप से तो mirror में इमेज दिखरी होगी आपकी इस टाइप से तो यह आपकी जो mirror image हो जाएगी वो कुछ इस तरह से तो अगर आप ध्यान से देखो तो ऊपर वाला जो ब्लॉक है वो दिखेगा कुछ इस टाइप से अब हम चेक करते हैं हमें जो options दिए गए हैं मतलब जो figures दिए गई है 1,2,3,4 उन्हें कौनसी valid होगी और कौनसी invalid होगी पहले तो हम सिर्फ जो यह हमारा close करने के बाद जो close figures हैं मतलब कि combined figure बोल सकते हैं इसको बोल देते हैं combined figure combined figure जो है उसको देखता है कि कौन-कौनसी figures में combined figure जो दिए गई है वो possible है अगर हम figure 3 की बात करें तो बिल्कुल exactly उची तरह से दिख रही है अगर हम इस figure को rotate करें rotate करके हम जो close dice बनेगा उसको भी तो आप rotate करी ही सकते हो तो अगर हम इस figure को भी rotate कर लेते हैं तो कोई फरक नहीं पड़ेगा तो अगर हम इसको 90 degree rotate करें तो हमारे पास figure बनके आएगी कुछ इस type से इस figure को हम 90 degree clockwise direction में rotate करें अगर हम तो figure बनके आएगे हमारे पास कुछ इस type से यह जो arrow types है और ट्रेंगल टाइप है kind of वो कुछ नीचे की side हो जाएगा then अगर हम इस वाले triangle को आप करें तो यह भी नीचे की side हो जाएगा लिए concent रहे जो symmetrical figure है तो यह देखें की तरह से तो अगर हम अब देखें चेक करें option two को option not option two two second figure ौ तो उसमें भी जो combined figure है उसकी वाले से यह possible हो पार है अगर हम अब देखें option one को तो option one को अगर हम इस figure को किसी भी दरह से rotate कर दें इस figure और थ्तों कि सब्सक्राइब isn't है कि सब्सक्राइब से क्याइं तो ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमने अभी बनाई उसकी तो कमाइंड देखेंगी कुछ उस टाइप से कैसी हमने बनाई है तो option 1 जो है possible नहीं हो पाएगा action 1 बिल्कुल भी possible नहीं हो पाएगा then हमें दिये गए है options इससे directly element हो जाते है option A और option B तो possible होंगे जोगी उसमें 1 को बताएगा है कि वो represent कर रहा है folding के बाद paper एको cube जो बनता है उस type से अब देखते हैं 2 और 3 को हमने देख लिया कि वो possible है अब बात करते हैं 4 की 4 की अगर हम बात करें तो आपको 2D open dice की property पता होने चाहिए property क्या होती है अगर आपके पास कोई भी straight line देख लें आप यह एक straight line आपके पास यह एक straight line अगर straight line में 2 से ज्यादा surfaces हैं तो जो alternate surfaces होंगी वो एक दूसरे के opposite होंगी अगर वो हम उसको 3D cube बना दे तो 1 will be opposite to 3 and 2 will be opposite to 4 and similar way में 5 जो होगा वो 5 opposite होगा आपका combined figure के तो figure 4 की अगर हम बात करें तो अगर हम बोलें यहाँ पर 4 लिखावाई यह 4 और यह है आपका जो non-colored figure 4 है 1 है और 2 है 4 1 2 को अगर हम एक साथ वो कर दें close कर दें close करने के बाद यह इस type सा है इस type सा है और अगर हम इस तरह से denote करना चाहें तो यह हम show कर सकते हैं कुछ इस type से आपका अगर हम इसको बताएं 1 इसको बताएं हम आपका 2 और इसको आप बताएं 4 तो यह possible है कि हम एक साथ से अगर इस दाइस को देख रहे हैं तो यह possible है कि यह figure हमें इस type से देख सकती है तो figure 4 भी possible है और figure 3 और figure 2 को आप चाहिए चुग है कि वह possible है क्यों क्यों कम्बाइन figure पी एक दब exact representation कर रहे हैं तो हमारा हो जाता है figure 2 3 & 4 only are possible after holding the paper A तो जो है option C will be the correct answer for this question I hope आपको इस question बहुत अच्छे से clear होगा होगा ना मोई दाइस question question बहुत वह चुशन में चुशन में चुशन में चुशन में चुशन देखते हमें statement के क्या का आगा है लेका लेका है no carrot is the root no carrot is a root then बोल लगया हमें all roots are potatoes all roots are potatoes case बना सकता है case one is type से एक case और भी बन सकता है दोस्तों no यह carrot हो सकते है then बोल लगया carrots are roots some no carrots are roots बट हमें यह नहीं बुलागया कि कोई potato भी carrot नहीं हो सकता है तो हम यह बोल सकता है कि all roots are potatoes यहां पर एक दम चाहिए some potatoes are carrots भी हमें true हो सकता है तो यह case two बन जाता है अब हम case two को one will be wrong, conclusion two की बात करें तो इसमें बुलागया हमें no potatoes are roots इसी भी केस में true नहीं है तो conclusion 2 directly true false हो जाता है हम बोला कि हमें some potatoes are roots क्योंकि all roots are inclusive of potatoes मतलब कि all roots are potatoes सारी roots potatoes हैं तो हम यह तो हम बिल्कुल कह सबते है short shot कि कुछ potatoes हैं वो roots होंगे तो figures को देख कि हम बोल सकते है कि conclusion 3 जो होगा वो true होगा अब बात करें conclusion 4 किए conclusion 4 है conclusion 4 कि अगर हम बात करें तो इसमें लिखा कि all the potatoes are roots all the potatoes are roots जो है आपका किसी भी case में true नहीं हो रहा है तो directly हम बोल सकते हैं कि conclusion 4 will fail तो conclusion 3 follow करेगा आपका सारे statements को तो option A जो हो जाता है इसका correct answer आपको त्रैंगल जीए इस थाइप से इसको दो पार्स में लिखा गया हो तो आपको निमारिकल में लिखनी है वन से लेके 2 तक और अगर आपको और पार्स में रिखा गया हो तो 1,2,3 और जितने पार्स में लिखा गया है से 1,2 बंटे जीए रिखने के 3 हिउस फिर ऑ्तों से ओल जाता है इस चेक है तो और एक क्याइंगल बहुता है आपका यानिक की 13 ट्रेंगल सो जाते है आपके यहां पर पॉसिबल उसके अलावा और कोई ट्रेंगल जो है वह पॉसिबल नहीं होगा इस फीगर उनसी में अनिए ऑप्शन सी विल्पाइर आप से सब्सक्राइख मखें और मुनिद देशन गूर्ट में लाम जोन नहीं यहां मैं खानगे। है तो हैं मजर सेम है तो माला देव यों में अब्रदर शिस्टर्स होंगे जब्रदर शिस्टर्र या इस इसीस्टर तो यह तो अब बोलत है माध़ फैस कोगी वािफ महेश की अब भूला मैं मैं हमाइश में डिलेट उनली महेश manner मैं ड्राइब के अपाधर मैं हैनुट है मैं फसे भूला मैं अधी और मैंट्रें और मुद सब्सक्राइब वो होंगे पैटर्म ग्राइंपागर नियो प्शिए अप्शिए नमों इस लास्ट कुश्टन अफ दिस वीडियो अनलाइस इसमें गया हमें थ्री फोलिंग फोलें फोलें प्लेश अलाइक एन इसमें प्लें पिक दॉर्ट वन ओड तो इसके रहां जब आलफ़ेटिकल स्व तुर्ट आएं तो अब टो अबसुमारे तो यहां पर टु होता है सब्सक्राइब करें तो नाइन प्लस टू करने के आपको 11 मिल जा रहा है नाइन प्लस टू करने के फॉलोवर है ऑप्शन डी की बात करें तो हमें यहां पर भी सिम्लर लॉजिक फॉलोवर होता है टू सब्सक्राइब करें तो शेजरा है इसलिक रियुक्ता प्लस टू होता है तो यह जो है उप्षोप अग्रष पर पसंद आई होगी अगर आपको इए वीडियो पसंद आएए दोस्तों तो इसको लाइक करें और ज्यादस जादे आपको फैला दें शेर करें अपने दोफडों के साथ तडा कि जैसे आपको मज़ा रहे इस वीडियों को समझ और समझने में ऊसी तरह हमें भी मज़ा आना चाहिए जाद स्थाथ लोगों को सिंग दोस्तों अबी तक हमारे चैनल परकार मेंगने है तो सब 스रेब से पहले इसको सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड बैल आइकन दवाना बिल्कुल ना मूलिएगा ताकि आपको रेगुलर अप्डेट्स मिलते रहे हमारे आने वाली शीरी आने वाली वीडियो की आप एक काम और कर सकते हैं अगर आपको प्रिपरेशन को बूस्ट करना कि SSC में करेंट अफेर्स को बहुत बड़ा बेट है आपको हिंडी इंग्लिज दोनों लैंग्वेजिज में करेंट अफेर्स में अगलेवल मिलिंगी महां पर आपको महां पर वर्ट ऑफ दडे और उसके जैसी काफी कुछ चीजे जो है महां पर देखने को मिलिंगी तो हम झाल